क्या आपके वीडियो में भी copyright Claim आया है? तो दोस्तों घबराइए नहीं, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो से copyright Claim कैसे हटा सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके YouTube video पे copyright Claim आ चुका है तो उस क्लेम को आप कैसे हटा सकते हैं। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि जब भी हम अपना YouTube channel शुरू करते हैं, यानी हम नए यूट्यूबर्स होते हैं, तो हमें कुछ भी जानकारी नहीं होती कि किस तरह का म्यूज़िक लेना चाहिए, किस तरह का वीडियो लेना चाहिए। हम कॉपी पेस्ट करके कहीं का किसी का म्यूज़िक लेके उसको अपना वीडियो बना लेते हैं, यूट्यूब पर अपलोड कर देते हैं। जब हम यूट्यूब पर अपने वीडियो को अपलोड करते हैं तो उस पर copyright Claim आ जाता है। जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि एक मेरे फ्रेंड का चैनल है, गेमिंग का चैनल है, उसने किसी का म्यूज़िक लिया अपने वीडियो पे कि अच्छा लग रहा है भाई, ये म्यूज़िक अच्छा लग रहा है तो मैं इसको ले लेता हूँ। पर जब उसने इसको अपलोड कर दिया तो उस पर copyright Claim आ गया। दोस्तों, अब इसको वो मेरे को पूछ रहा था कि भैया मैं इसको डिलीट कर दूँ। मैंने उसको मना किया, नहीं इसको डिलीट मत कीजिए, मैं आपको, आपको भी उसको भी दिखाऊंगा और आपको भी सिखाऊंगा कि अगर आपके वीडियो पे copyright Claim आ चुका है तो उस क्लेम को आप कैसे हटा सकते हैं। दोस्तों दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा और बढ़ते हैं सीधा मोबाइल स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे कुछ ही देर में आप अपने वीडियो से copyright Claim हटा सकते हैं। तो हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, आपको आपके वीडियो से copyright Claim हटाने के लिए अपने फ़ोन से गूगल क्रोम को खोलना होगा। जैसे ही दोस्तों आप क्रोम खोलेंगे, यहाँ यूट्यूब सर्च कर लीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप यूट्यूब सर्च करेंगे, आप कुछ इस तरह के इंटरफेस पे पहुँच जाएंगे। इसको डेस्कटॉप साइट कर लीजिएगा। दोस्तों, आप जब डेस्कटॉप साइट कर लेंगे अपने इस चैनल को, तो आप यहाँ देखेंगे आपका यहाँ चैनल का लोगो दिख रहा है, आप उस पर क्लिक कीजिएगा। आपको यहाँ your channel दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों, जब आप your channel पर क्लिक करेंगे, आप कुछ इस तरह के इंटरफेस पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों, थोड़ा मैं जूम करके दिखा देता हूं। ये देखिए, यहाँ लिखा है कस्टमाइज चैनल। तो दोस्तों, जैसे ही कस्टमाइज चैनल पे आप क्लिक करेंगे, आप वाई टी स्टूडियो के एक अलग से पेज पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों, ये देखिए, अब अलग सा पेज वाई टी स्टूडियो का खुल रहा है। दोस्तों, ये आपके इंटरनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है कि किस तरह की इंटरनेट स्पीड है। दोस्तों, ये पेज खुल चुका है। अब दोस्तों, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, जहाँ ये आपको लोगो दिख रहा है, इसके नीचे आपको डैशबोर्ड, दोस्तों उसके नीचे है कंटेंट। आपको कंटेंट पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आप कंटेंट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको फ़िल्टर पे क्लिक करना है। फ़िल्टर पे क्लिक करके दोस्तों, यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ आपको लिखा है कॉपीराइट क्लेम्स। आप कॉपीराइट क्लेम्स पे क्लिक कीजिएगा। दोस्तों, जैसे ही दोस्तों आप copyright Claim पे क्लिक करेंगे, आपको वो वीडियो शो होना शुरू हो जाएगा जिस वीडियो पे copyright Claim है। दोस्तों, ये देखिए, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ लिखा है copyright Claim और मैं वीडियो भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, A B alone versus two pro player. Okay दोस्तों, तो यानी इस वीडियो पर हमें copyright Claim आ चुका है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको ये जो copyright Claim है आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ आपको दिखेगा सी डिटेल्स। देखिए मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए आ चुका है सी डिटेल्स। आप सी डिटेल्स पे जाइएगा दोस्तों। जैसे ही दोस्तों आप सी डिटेल्स पे पहुँच जाएंगे, ये देखिए यहाँ आपको ये दिखेगा, इस पूरी वीडियो की डिटेल्स दिख जाएंगी दोस्तों कि किस वजह से आपको ये copyright Claim मिल चुका है। इसका मोनेटाइजेशन सम ट्यूटोरियल, यानी अगर ये वीडियो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो ये वीडियो मोनेटाइज नहीं होगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ आपको दिख रहा है सेलेक्ट एक्शन, आप सेलेक्ट एक्शन पे क्लिक कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों आपको ये देखना है कि आपको क्या करना है, आपको वीडियो को ट्रिम करना है या रिप्लेस सॉन्ग करना है या म्यूट सॉन्ग करना है। तो दोस्तों हम रिप्लेस सॉन्ग करेंगे। आप रिप्लेस सॉन्ग पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप रिप्लेस सॉन्ग पे क्लिक करेंगे एक और पेज खुल जाएगा, इस तरह से कुछ इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। वो चीज़ आ जाएगी जहां पर आपने ये इसका ये लगा रखा हुआ है, जो copyright Claim कहाँ आया है दोस्तों ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो रेड रेड आपको दिख रहा है इस पे हमें copyright Claim मिला हुआ है दोस्तों, यानी इस चीज़ पे हमें, इतने म्यूज़िक पे हमें copyright Claim मिल चुका है। तो दोस्तों अब हम इसे रिमूव कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ पूरा ये लिख रखा है कि आपको ये जो सॉन्ग्स मिले हैं ये रिप्लेस सॉन्ग है, कि आप रिप्लेस कीजिए इन सॉन्ग्स को यहाँ से। तो आप दोस्तों सुन सकते हैं, हम प्ले करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों ये म्यूज़िक कुछ अच्छा है, तो हम अब हम इसी को ही अपने इस पे लगाएंगे दोस्तों। तो इस पर हम क्लिक करेंगे ऐड पे। ठीक है दोस्तों, अब ये म्यूज़िक हमारा ऐड हो चुका है। ये देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, यानी ये ऊपर जो रेड रेड था ये हमारा copyright Claim था, यानी इस म्यूज़िक पे copyright Claim था, इस पे copyright Claim हट चुका है। तो दोस्तों अब हम इसको सेव कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप सेव करेंगे, यहाँ देखिए सेव का ऑप्शन आ चुका है, सेव कर दीजिएगा। दोस्तों ये सेव हो चुका है। अब कुछ देर इसको लगेगी अपलोड होने के लिए। तो दोस्तों कुछ ये यूट्यूब चेक करता है इस चीज़ को, तो थोड़ी देर बाद ये खुद ब खुद ही इससे copyright Claim हट जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि क्या हमारा copyright Claim हट चुका है या नहीं।
क्लिक करेंगे कस्टमाइज चैनल पर। देखिए वाई टी स्टूडियो का अलग से पेज खुल रहा है दोस्तों। अब हम ये देखेंगे दोस्तों कि हमारा क्या copyright Claim जिस पे हमने हटाया था वो हट चुका है या नहीं। वहीं जाएंगे कंटेंट पे, दोबारा से दोस्तों फ़िल्टर पे जाएंगे। फ़िल्टर पे जाके हम copyright Claim पे क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों copyright Claim पे क्लिक करेंगे, देखिए आपको यहाँ दिख रहा है प्रोसेसिंग। ओके दोस्तों, ये लिखा है चेकिंग वन फाउंड। ओके दोस्तों, यानी ये कुछ ही देर अभी लगेगी इसके लिए, यानी copyright Claim तो हट चुका है दोस्तों, पर यहाँ अभी चेकिंग चल रही है, ये प्रोसेसिंग में है। तो दोस्तों इसके लिए कुछ देर लगेगी और ये आपका copyright Claim हट जाएगा, यानी इस म्यूज़िक पे कोई भी copyright Claim नहीं रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों अब आप भी इस ट्रिक को आजमाइए और अपने वीडियो से copyright Claim हटाइए। तो दोस्तों ये थी जानकारी, चलिए मिलते हैं आगे। तो देखा आपने कितना आसान है copyright Claim हटाना। तो दोस्तों अगर आपके वीडियो पे भी copyright Claim आ चुका है तो आप उसे इस तरह से हटा सकते हैं और अपने वीडियो को copyright Claim फ्री कर सकते हैं और ढेर सारे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हाँ, Subscribe karna na भूलिएगा, क्योंकि आपको पता ही है दोस्तों कि यही प्यार तो हमें मिलता है। और I like your like.